Hey guys welcome back. So आज की वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं iotx coin का, जिसका सिंबल है IOTX। ये भी बहुत सारे Crypto एक्सचेंज पर अवेलेबल है, बाइनेंस पे है, वजीरएक्स पे है, CoinDCX पे है। एंड अलॉन्ग विद that आज हम इसमें डिटेल एनालिसिस करेंगे किस लेवल का ये कॉइन है, क्या इसके यूज केसेस हैं, किस तरह से वर्क करता है, टोकोनॉमिक्स कैसी है और आगे इसमें फ्यूचर पोटेंशियल कैसा है और मोस्ट इंपोर्टेंट इसकी पार्टनरशिप अमेजिंग लेवल पे, वो भी हम डिटेल में देखने वाले हैं। Before I start the video, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe the channel along with press the bell icon ताकि आपको सारी अपडेट टाइम पे मिलती रहे। करंट में अगर आप प्राइस देखो तो point zero two nine eight eight dollar पर ट्रेड कर रहा है एंड मार्केट कैप की बात करोगे तो दो सौ पिचासी मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है एंड सर्कुलेशन में सप्लाई nine point five four billion है एंड 9.6 बिलियन इसकी टोटल सप्लाई है। मैक्सिमम सप्लाई 10 बिलियन ही हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। 95% सर्कुलेशन में यह बेस्ट पार्ट है कंपेयर टू IOST जिसके बारे में हमने कल एनालिसिस किया था, उससे ये चीज़ इसमें बेहतर है। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान से देखना, आ, इसकी 95% सर्कुलेशन में है, लेकिन इसमें एक अमेजिंग बर्न भी है आ, जिसको हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। पहले आप थोड़ा सा देखते हैं कहाँ कहाँ इसको बाई कर सकते हो। As I already told you, Binance पे अवेलेबल है, कॉइन बेस पे भी अवेलेबल है, सारी मेजर टीयर वन या टीयर टू जो भी Crypto एक्सचेंज है उन सब पे आपको इजीली मिल जाएगा, आप जाके उस पर बाई कर सकते हो। वजीरेक्स पे भी अवेलेबल है और कॉइन डी सी एक्स पे भी अवेलेबल है, you can buy over there. तो इसको जो आ, कह सकते हैं स्लो मिस्ट ने इसका पहले इसका जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है उसके जो कॉन्ट्रैक्ट का ऑडिट किया है और उसमें ऑडिट में पास हुआ है। दूसरा किया है सर्टिक ने। यूजुअली आप सर्टिक के ही सर्टिफिकेट ज़्यादा देखो Crypto स्पेस में, क्योंकि सबसे ज़्यादा यही रिव्यू करता है। सौ में से 95 स्कोर दिया, which is excellent, और अच्छे मतलब जिनका कॉन्ट्रैक्ट बहुत अच्छे लेवल पर होता है वही उनको ही मिलता है। कॉन्ट्रैक्ट अच्छे लेवल पर होने का मतलब सिर्फ इतना है कि उसमें मतलब लाइक जो प्रॉब्लम्स होती है मेजर वो ना हो, जिससे उसके कॉम्प्रोमाइज होने के चांसेस ना हो। This is the official website of IOTEX। अब IOTX से समझने से पहले आपको थोड़ा सा कंसेप्ट समझना पड़ेगा मशीन लर्निंग और मशीन फाई के बारे में। मशीन लर्निंग क्या होती है? मशीन लर्निंग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिटेल में पढ़ाई जाती है, which is आगे का फ्यूचर काफी ज्यादा मशीन लर्निंग का होने वाला है, जिसमें कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी मशीन रियल वर्ल्ड डाटा को कैप्चर करके उसके उससे अपना इनपुट ले ले, आ, किसी को पर्सन को ऑटोमेटिकली डिफाइन ना करना पड़े और वो जस्ट स्कैन करेगी और इनपुट ले लेगी। फॉर एग्जांपल, अगर कोई गाड़ी जा रही है और वो डिस्टेंस मेजर कर लेती है कि इस इतनी दूर पे जाकर ऑब्जेक्ट से टकरा सकती है और उसके अकॉर्डिंग उसमें चेंजेस आ जाए, changes in the sense speed slow down हो जाए, ब्रेक लग जाए या फिर सेंसर बजने लगे, इस तरह की जो एक्टिविटी है वो because of machine learning होती है। तो आप उसको आसान भाषा में ऐसा समझ सकते हैं। मशीन फाई, इनका जो विजन है मशीन फाई क्रिएट करने का, आपने गेम फाई सुना होगा, डी फाई सुना होगा, लेकिन ये कंसेप्ट पूरा बेस्ड है मशीन फाई पे। Machine fi in the sense future dominate करने वाला है मशीन्स के फॉर्म में। Machine, everything is machine, like three idiot वाली डेफिनेशन मतलब आपने सुनी होगी, जो भी चीज इंसान का काम आसान करे वो मशीन है। तो कुल मिला के हम चारों तरफ मशीन से घिरे हुए हैं, in the sense everything like हमारी वॉच से लेके मोबाइल है या फिर इवन the device हम recording the video itself is a machine.
तो आगे चल के मशीन फाई इनके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पर करने वाला क्योंकि मशीन से हम घिरे रहने वाले, मशीन बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने वाली है हमारे लाइफ को। अभी तो कुछ भी नहीं है, आगे और भी ज़्यादा, इसीलिए इनका विजन उसी पे मशीन फाई बेस्ड है। अब थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं इसके। इनको ऑलरेडी इंडस्ट्री लेवल पर अवार्ड मिले हुए हैं, लेकिन जो आई ट्रिपल ई ही है इसमें जो देख रहे हो आप, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके इस पर हम काफ़ी ज़्यादा जर्नल्स भी पब्लिश करते हैं। अगर आपको पता होगा इसके बारे में, if you are an engineering student और पीएचडी स्टूडेंट, आपको इसके बारे में जरूर पता होगा। रोड मैप की बात करते हैं थोड़ा सा। आ, ये तो अभी चलो जा चुका है। मशीन आइडेंटिटी वाला इन्होंने क्वार्टर टू में कंप्लीट किया है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के, एंड वेब थ्री स्ट्रीम के जो मतलब layer two computation oracle for machines quarter one two thousand twenty two में ही कंप्लीट कर लिया। मशीन फाइव पोर्टल भी आ चुका है। Quarter three and quarter four में क्या करने वाले हैं, मशीन फाइव मार्केट प्लेस लेके आने वाले हैं। एंड उसके बाद क्रॉस चेन डाटा ब्रिज भी अवेलेबल हो जाएगा, जिससे इंटर ऑपरेबिलिटी क्रिएट हो। क्रॉस चेन ब्रिज जब भी कोई बात करेगा या क्रॉस चेन एसेसिबिलिटी की बात करेगा, it means to provide the interoperability. So ये आप देख सकते हो, इसमें लिखा हुआ interoperable data plus cross chain utility. तो ये भी जरूरी है। क्रॉस चेन आज की डेट में जरूरी क्यों है? क्योंकि छोटे छोटे से अलग अलग इकोसिस्टम बन गए। अब जैसे ट्रोन का इकोसिस्टम अलग है, बाइनेंस स्मार्ट चेन का इकोसिस्टम अलग है, पोलका डॉट का अलग है, सोलाना का अलग है, आडा का अलग है। लेकिन जब तक अगर इनको ज्यादा यूटिलिटी चाहिए तो दूसरी जो मतलब कह सकते हैं जो इकोसिस्टम है उनमें भी अपने यूज केस प्रोवाइड कर पाएंगे। वही ऐसे टोकन आगे चलकर अच्छे से प्रॉस्पर करेंगे ही, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। थोड़ा सा आप जाते हैं फर्दर डिटेल्स में, इनका व्हाइट पेपर देखते हैं, इसमें हमें सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। जो हाईलाइट हाईलाइट पॉइंट है उनको वन बाई वन करके देख लेते हैं, ठीक है। सो ये जो रोड मैप है वो मैं आपको ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, so I don't need to discuss it again. And अब जाते हैं थोड़ा सा इनके काम करने के तरीके पे। इनका जो कंसेंसस है that is based on proof of anything, they are including everything. मतलब लाइक वेब 3.0 का ये कॉइन है और रियल वर्ल्ड यूटिलिटी प्रोवाइड करता है। इसके पास मतलब बहुत सारे ऑप्शन है जिनसे जितने भी मतलब लाइक रियल वर्ल्ड यूटिलिटी उनको प्रोवाइड करता है। मैं अभी उसको डिटेल में कवर करूंगा। पहले proof of anything it means proof of presence, ये इसको इंक्लूड करता है, ये सारी चीज उसी में आ जाएंगी। Proof of presence, proof of health, proof of safety, proof of green energy, ये सारे इसी के पार्ट हो जाएंगे। अब प्रूफ ऑफ एनीथिंग में ये मतलब लाइक कैसे कवर करेंगे, they are providing several type of devices जिनसे इंसानों का काम आसान हो जाए। ब्लॉकचेन बेस्ड सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग। इकोसिस्टम की अगर बात करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि मेनली इनके ये यूज केसेस है। अगर जो आपको आठ चीजें दिख रही हैं यहाँ पे, मशीन फाई अनदर पैराडाइम है जो ये क्रिएट करना चाह रहे हैं। आई पे, आईओ पे इनका वॉलेट है, जो डिसेंट्रलाइज वॉलेट है, आप उसको यूज कर सकते हो। You cam एक सिक्योरिटी कैमरा जैसा है, होम कैमरा जैसा, आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो और ब्लॉकचेन बेस्ड सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। टू मतलब कह सकते हैं perfectly powered by the IoT IOTEX blockchain.
ये अगर आप देखोगे इनका डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है मिमो करके, पेबल इनकी जो डिवाइस है वो आपको real world data, trustworthy data provide करेगी without any filtration. And machine five portal available है which is like decentralise asset tracking device. And उसके बाद आईओ ट्यूब है इनका, क्रॉस चेन ब्रिज है, और उसके बाद ये इनका प्ले टू अर्न गेम भी है। तो आप देख सकते हो इसके कितने यूनिक यूज केस है, मतलब इन्होंने जो कॉमन जो Crypto इंडस्ट्री के यूज केस है वो भी इंक्लूड किए हैं, साथ में अपने डिफरेंट यूज केस भी इंक्लूड किए, ठीक है। अब आते हैं फर्दर डिटेल्स पे, कहाँ कहाँ इनकी डिवाइसेस अवेलेबल है। आज तक इन्होंने पंद्रह हजार अड़तालीस डिवाइसेस सेल की है और इनका टारगेट है मिलियंस में डिवाइसेस सेल करना वर्ल्ड वाइड। और ये जितने भी कह सकते ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होते हैं, जैसे कि अमेजन है उस और, और कई सारे हैं, जहां से ये अपनी डिवाइसेस सेल करते हैं। जब भी डिवाइस सेल होती हैं उसके बाद वो रजिस्टर्ड होती हैं, रजिस्टर्ड होने के साथ iotx बर्न होते हैं। यानी अगर आपको अपनी डिवाइस रजिस्टर करनी है तो आपको सर्टेन अमाउंट iotx बर्न करना पड़ेगा। तो आज तक जितने बर्न हुए हैं तो आप देख सकते हो दो सौ अड़सठ मिलियन iotx इसी से बर्न हो गए। अब यहाँ पे इंडिया में अभी पंद्रह डिवाइसेस हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे दिखा रहा है कंट्री वाइज आपको सारी डिटेल दिखा रहा है। यहाँ पे आप वो इसका पूरा ग्लोबल मैप उन्होंने दे दिया, कहाँ कहाँ कितनी डिवाइसेस हैं इन्होंने सेल की हैं। आप इसको ओपन करके चेकआउट कर सकते हो। अब एक फीचर इनका अवेलेबल है बर्न ड्रॉप। यहाँ पे आके क्या करना होगा आपको, वैसे आप चाहो तो स्टेक कर लो अपना, अपने कॉइन यहाँ पे आके स्टेक कर सकते हो। Nine point two eight percent APY provide कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे इतने सारे अभी रजिस्टर्ड मतलब सॉरी स्टेक भी हैं। फेज फोर चल रहा, फेज फोर चल रहा है इनका बर्न ड्रॉप का। अब इसमें होता क्या है, ऐसा समझो कि जैसे आपने कोई डिवाइस खरीदी, डिवाइस खरीदोगे तो उसके लिए आ, आपको जो भी एलिजिबल बकेट होगा उसमें आपको क्या करना होगा, उतना iotx टोकन बाई करके, सॉरी कॉइन बाई करके और यहाँ पे स्टेक करने, मतलब इसमें बर्न ड्रॉप में ड्रॉप करने पड़ेंगे। जब बर्न ड्रॉप में आप ड्रॉप कर दोगे तो उसके बाद 90% उसके बर्न हो जाते हैं और 10% जो लॉन्ग टर्म होल्डर होते हैं उनको एयर ड्रॉप मिल जाता है। वो यहाँ से आप गेट एयर ड्रॉप पे जाके you can, if you are the long term holder you can get that air drop. तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे इन्होंने डिटेल अवेलेबल कराई through Amazon and other retailers, retailers के थ्रू भी सेल कर रहे हैं। और डिवाइसेस मैंने आपको ऑलरेडी बता दी इनकी कौन सी कौन सी है, ये सेल करते हैं। और उसके बाद फिर होता क्या है कि ये जो नंबर से अगर देखोगे, अब इनका टारगेट है कि मतलब जब ये वन मिलियन डिवाइसेस ऑन बोर्ड कर लेंगे, सेल कर लेंगे, तो वन बिलियन आईओटी यानी ten percent of total supply उस टाइम पे बर्न ड्रॉप में जाएगी, जिसमें से 900 मिलियन बर्न हो जाएंगे और 100 मिलियन ड्रॉप कर दिए जाएंगे to the long term stakers, sorry holders नहीं स्टेकर्स, जो इसमें स्टेक करेंगे लॉन्ग टर्म तक उनको ये कर देंगे। उनको एपीवाई तो मिलेगा ही, यहाँ पे जो एपीवाई प्रोवाइड करे वो भी मिलेगा, साथ में एयर ड्रॉप भी मिलेगा, जो उनका टेन परसेंट उसमें एलिजिबल होंगे तो, ठीक है ना। दस फेज रखे हैं इन्होंने बर्न ड्रॉप के, अभी इसमें जो देखोगे आप तो फेज फोर चल रहा है और दस फेज में इन्होंने इनका जो टारगेट है one million devices sell out करना और वन मिलियन यूजर्स को ऑनबोर्ड करना, ये इनका अल्टीमेट टारगेट है। आप थोड़ा सा फर्दर और डिटेल्स में जाते हैं।
अगर इनका एक्सप्लोरर खोल के देखोगे तो आपको टो, जो टोकन के होल्डर्स हैं उसमें अगर देखोगे तो इनिशियली आपको सबसे जो टॉप होल्डर है उसके पास 55 परसेंट सप्लाई है, फिर 16 परसेंट सप्लाई है एंड then 9 percent, seven percent, two percent. अब ये प्रॉब्लम हो जाती है अगर 55 परसेंट सप्लाई एक होल्डर के पास है, दैट इज द प्रॉब्लम। लेकिन जब आप इस एड्रेस को खोल के देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो इस पे आ, कुछ कुछ देर में ही ट्रांजेक्शन हो रही है एवरी डे। तो it is kind of like ये किसी एक्सचेंज का वॉलेट है, वहाँ पे मार्क नहीं किया गया क्योंकि ये ऑलरेडी बाइनेंस पर अवेलेबल है, तो पॉसिबल ये बाइनेंस का ही होगा क्योंकि इसमें जो टोकन भी अवेलेबल हो रहे हैं वो रैप्ड वर्जन में अवेलेबल हो रहे हैं। दूसरा आप ये भी देखोगे, दूसरा वाला भी जो टॉप होल्डर है, सेकंड टॉप होल्डर, उसमें भी थोड़ी थोड़ी देर पर ट्रांजेक्शन हो रही है, तो ये पॉसिबली एक्सचेंज का वॉलेट है, तो इसके लिए आपको वरीड नहीं रहना है। ये एक्सचेंज का हॉट वॉलेट है, अगर आप एक्सचेंज पे सप्लाई इसकी बाई करके होल्ड करते हो तो वो आपकी इन्हीं वॉलेट्स में रिफ्लेक्ट करेगा। So it is not a problem at all. इसकी पार्टनरशिप इतने अमेजिंग लेवल पे हुई है, सब बाकी सारी पार्टनरशिप आप छोड़ दो, इसने हंड्रेड मिलियन डॉलर का जो फंड रेज मतलब डिसाइड किया है ज़्यादा से ज़्यादा इकोसिस्टम को ग्रो करने के लिए, मशीन जो मशीन इकोनॉमी की जो डिसेंट्रल मशीन इकोनॉमी उसको बूस्ट देने के लिए गूगल के साथ इसकी पार्टनरशिप है, ऑफिशियल पार्टनरशिप की है गूगल ने। आप देख सकते हो there is an article in detail article about it. Google and IOTX इनके क्लाउड की पार्टनरशिप हुई है। कॉमनली ये वर्क कर रहे हैं एंड कॉमनली ये टारगेट अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं मशीन फाई इकोनॉमी की, यानी डिसेंट्रलाइज मशीन बेस्ड मतलब जो इकोनॉमी होगी उसको अचीव करने के लिए। अब मैं थोड़ा सा समराइज कर रहा हूँ, फिर मैं आपको प्राइस प्रिडिक्शन वाले पार्ट पे ले जाता हूँ। कॉइन बहुत अच्छा है, यूज केसेस एकदम यूनिक है, यानी वेब 3.0 बेस्ड कॉइन है और बाकी इसके प्ले टू अर्न गेम भी है, बहुत सारी डिवाइसें वो सेल आउट कर रहे हैं, उसी के साथ इसका बर्न मैकेनिज्म भी जुड़ा है। तो आगे चल के सप्लाई इसकी घटेगी ही, बढ़ेगी नहीं, that is for sure. And major level पर पार्टनरशिप है एंड uh, सारी चीजें इसमें ऑलमोस्ट सही है। सिक्योरिटी में भी इसको अच्छा स्कोर मिला है। Everything is good about this coin, तो इसके आपको डेफिनेटली इसको बाई कर सकते हो क्योंकि ये अच्छा कॉइन है। प्राइस प्रेडिक्शन पार्ट को देखते हैं। पहले अगर आप देखोगे इसके, आप ओवरव्यू लगा के देखोगे इसको, जब पहले से प्राइस अचीव किया है पॉइंट टू तक, टू थ्री तक चला गया है ऑल टाइम हाई अगर इसका देखोगे। और जो मार्केट कैप अगर टर्म में देखोगे तो इसने पहले चार सॉरी दो बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव की है, two point two five billion dollar की, लेकिन ये बहुत ही आसानी से दस बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव करना इसके लिए अगले बुल रन तक बहुत आसान है। तो यानी इजीली अगर आप देखोगे तो अगले बुल रन तक एक डॉलर पहुँचने की पूरी पूरी इसकी क्षमता है और इजीली पहुंचेगा। अच्छी पार्टनरशिप है, अच्छे लेवल पे आ, मतलब जा रहा है, दूसरे बर्न भी हो रहा है, सर्कुलेटिंग सप्लाई भी इसकी कम होगी over the period of time. तो एक डॉलर मिनिमम है इसका अगले बुल रन तक, और ये इवन बियॉन्ड जा सकता है जैसे जैसे आगे ग्रो करेगा, जैसे जैसे फर्दर इसमें इंप्रूवमेंट होंगे, जैसे जैसे यूजर्स ऑन बोर्ड होंगे, वैसे ये और भी बियॉन्ड जाएगा। तो यानी आपको क्लियर ऐसा समझना चाहिए, अगर और भी पार्टनर्स ऑन बोर्ड होते तो इसके फंडामेंटल में और चेंज आ जाएगा और ये और भी अच्छे लेवल पर जा सकता है। जो लोग IOST को बाई करके रखे हैं, उसकी मैंने वीडियो डिटेल कल बनाई थी, आपने उसमें देखा था, उसकी टोकोनोमिक्स में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, टोकोनोमिक्स अच्छी नहीं है उसकी, और इसकी सारी चीजें अच्छी हैं, वेब 3.0 बेस्ड कॉइन है, तो ये डेफिनेट बाई है। If you want to buy you may buy. अगर आप एस आई पी स्टार्ट करना चाहते हो आप स्टार्ट कर सकते हो। एस आई पी स्टार्ट करना मतलब सिस्टमेटिकली आपको इन्वेस्ट करना है, which is manual S I P. अब म्यूचुअल फंड जैसी ऑटोमेटिक तो हो नहीं पाएगी जिसमें कि आपने बस ऑटो पे का सेलेक्ट कर दिया और हर महीने अकाउंट से अपने आप कट जाएगा। एस आई पी मैनर का मतलब है आप सिस्टमेटिकली, फॉर एग्जांपल अगर आप दो सौ रुपए की एस आई पी डाल रहे हो उदाहरण के तौर पे, तो आप दो सौ रुपये इस महीने डाल दिए, दो सौ रुपये अगले महीने डाल दिए, दो सौ रुपये फिर अगले महीने डाल दिए। इसको अनदर टर्म में आप आ, जो Crypto स्पेस में काफी ज्यादा कॉमनली सुनते होंगे डीसीए, डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, जिसमें आप टाइमली थोड़ा थोड़ा पैसा करके अपना प्राइस एवरेज करते रहते हो ताकि आपके पास बेस्ट एवरेज प्राइस हो, लोएस्ट बाइंग एवरेज रहे, ताकि आप अच्छा से अच्छा उसमें प्रॉफिट उठा सको। So that's all for today. I hope you like the video. Video अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करें, सॉरी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करें and make sure you subscribe the channel. Thank you guys.